हाँ जी नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आपका एक बार फिर से हमारे YouTube channel Pariksha guide पर। दोस्तों राजस्थान लाइब्रेरियन भर्ती 2024 से संबंधित बहुत ही बड़ी अपडेट निकलकर सामने आ चुकी है। जी हाँ दोस्तों, आज ही की तारीख में 7 फरवरी को एक इम्पोर्टेंट अपडेट आई है ऑफिशियली। यहाँ आप देख सकते हो सेकंड ग्रेड और थर्ड ग्रेड लाइब्रेरियन सिलेबस में हुआ बड़ा बदलाव। जी हाँ दोस्तों, इन दोनों के सिलेबस में बहुत बड़ा बदलाव हो चुका है। ये आप सभी के लिए Good News भी रहने वाली है आज की वीडियो में आपको जो मैं बताने वाला हूँ, और इन दोनों भर्तियों के नोटिफिकेशन कब तक आने वाले हैं इसकी भी जानकारी मैं आपको देने वाला हूं। तो दोस्तों सबसे पहले मैं आपको ये बता दूं कि क्या क्या सिलेबस में बदलाव हुआ है। तो आइए दोस्तों वीडियो करते हैं शुरू, वीडियो को लास्ट तक देख के जाना। दोस्तों ये वो नोटिफिकेशन है जो आज ही की तारीख में 7 फरवरी 2024 को आया है। राजस्थान सरकार कार्मिक विभाग अधिसूचना जारी कर दी गई है। जी हाँ दोस्तों इस 10 पेज की पीडीएफ में काफ़ी सारी शिक्षा विभाग की जो भर्तियां हैं उनसे संबंधित जो संशोधन किए गए हैं उसके बारे में फुल अपडेट है इसमें। ठीक है दोस्तों, चाहे वो फर्स्ट ग्रेड हो, सेकंड ग्रेड भर्ती हो या कंप्यूटर अनुदेशक की भर्ती हो, ठीक है, लाइब्रेरियन की भर्ती हो, इन सभी की इसमें अपडेट है। लेकिन आज की वीडियो में आपको लाइब्रेरियन सेकंड ग्रेड और लाइब्रेरियन थर्ड ग्रेड के बारे में बताने वाला हूं कि इनके सिलेबस में क्या संशोधन किए गए हैं। तो आइए दोस्तों चलते हैं संशोधन की ओर। दोस्तों आप यहां पर देख सकते हो पुस्तकालय अध्यक्ष ग्रेड सेकंड और ग्रेड थर्ड के पद के लिए प्रतियोगी परीक्षा की स्कीम और पाठ्य विवरण के अधीन। ठीक है दोस्तों, अब दोस्तों चाहे वो सेकंड ग्रेड का सिलेबस हो लाइब्रेरियन या थर्ड ग्रेड लाइब्रेरियन का सिलेबस हो, दोनों सिलेबस सेम रहने वाले हैं। जी हाँ दोस्तों, आप बिल्कुल सही सुन रहे हो। ठीक है दोस्तों, तो आप यहाँ पर पहला पॉइंट देखें ध्यान से, लिखा है प्रश्न पत्र 1 यानी कि आपके जीके का पेपर क्रम संख्यांक 5 में विद्यमान अभिव्यक्ति प्रत्येक प्रश्न पत्र के लिए हटाई जाएगी। इसका दूसरा पॉइंट पढ़ लेते हैं, उसके बाद मैं आपको इसका मतलब बताऊंगा। ठीक है, दूसरा पॉइंट यहाँ कह रहा है कि प्रश्न पत्र 2 यानी कि आपके सब्जेक्ट लाइब्रेरियन साइंस का पेपर के क्रम संख्यांक 5 में विद्यमान अभिव्यक्ति प्रत्येक प्रश्न पत्र के लिए हटाई जाएगी। मतलब कि दोस्तों आपको पता है कि आपके दो पेपर होते थे, पहला पेपर होता था जीके का, दूसरा होता था सब्जेक्ट का। ठीक है, आपको इन दोनों में 40 और 40% लाना जरूरी होता था नंबर। अगर आप 40-40% लाओगे तभी आपको क्वालिफाई माना जाएगा, अन्यथा आप फेल हैं। ठीक है, 40% लाने का ये मतलब नहीं कि आपकी नौकरी लग ही जाएगी। ये एक लाइन रखी गई थी कि इसे पार करोगे तो ही आगे पहुंचोगे। ठीक है, लेकिन अब इसमें संशोधन कर दिया गया है, अब 40% की कोई भी अनिवार्यता नहीं है, इसे हटा दिया गया है।
आपके कितने भी नंबर आ रहे हैं इससे कोई फ़र्क नहीं पड़ रहा है, 40 लाओ 30 लाओ, ठीक है। अब 30 लाओगे तो फेल ही हो जाओगे, जाहिर सी बात है, लेकिन 40% का कोई लफड़ा नहीं है। मतलब कि अगर आपका एक सब्जेक्ट है जिसमें 35 आ रहे हैं, ठीक है, और दूसरे में 65 आ रहे हैं, अब आपको फेल नहीं किया जाएगा, अब आप पास हैं, समझ गए होंगे। क्योंकि पिछली बार क्या हुआ था कि काफ़ी सारे स्टूडेंट पेपर फर्स्ट जो जीके वाला था उसमें फेल हो गए थे, लेकिन जो पेपर सेकंड था सब्जेक्ट का उसमें पास हो गए थे, ठीक है, इसलिए वो आगे जा नहीं पाए, तो इसलिए अब उसे हटा दिया गया है, ठीक है। अब आपके 40% है नहीं, तो ये बहुत ही अच्छी भी बात है और नहीं भी है, ठीक है। अब वहीं पर आप देख सकते हो दूसरा पॉइंट है यहाँ, प्रश्न पत्र 2 के क्रम संख्यांक 6 में, ठीक है। अब प्रश्न पत्र 2 यानी कि लाइब्रेरियन साइंस का जो सब्जेक्ट का पेपर है उसकी बात हो रही है, तो इसमें लिखा है कै मद सेकंड यानी कि यूनिट सेकंड की बात हो रही है के अधीन विद्यमान अभिव्यक्ति सूचीकरण का मानक पाठ्यक्रम के स्थान पर अभिव्यक्ति सूचीकरण की मानक संहिता प्रतिस्थापित की जाएगी। मतलब कि आपकी जो यूनिट 2 थी ना, उसमें एक टॉपिक है सूचीकरण का मानक पाठ्यक्रम, उसके स्थान पर है ना दोस्तों अब ये टॉपिक जोड़ दिया गया है सूचीकरण की मानक संहिता। ज़्यादा फर्क नहीं पड़ने वाला, लेकिन थोड़ा बहुत हेर फेर किया गया है, ठीक है। क्योंकि पिछली बार जो सिलेबस आया था उसमें स्पष्ट चीज़ें नहीं दी गई थी, लेकिन अब आपको स्पष्ट चीज़ें दी जाएगी और जब इसका संपूर्ण सिलेबस आएगा ना उसमें आपको टॉपिक वाइज सिलेबस दिए जाएंगे, ठीक है। और वहीं पर इसका दूसरा पॉइंट ख दिया हुआ है, मद 3 के अधीन विश्व और भारत का सामान्य ज्ञान हटाई जाएगी। मद यानी कि यूनिट थर्ड में से जो विश्व और भारत का सामान्य ज्ञान है उसे भी हटाया जाएगा। अब काफ़ी सारे स्टूडेंट मेरी तरह पहले ये सोचा होगा कि शायद अब हमारे सब्जेक्ट से यानी कि हमारे सिलेबस से विश्व का और भारत का जो जीके है वो हटा दिया गया है, लेकिन दोस्तों ऐसा नहीं है। पिछली बार क्या था कि जो पेपर आपका सेकंड था ना उसमें ना जीके भी दिया हुआ था इंडिया और वर्ल्ड का, तो उसे वहाँ से हटाया गया पेपर सेकंड से, ना कि पेपर फर्स्ट से हटाया गया, ठीक है। वहीं पर दूसरा पॉइंट है, गै पॉइंट है, मद थर्ड के अधीन विद्यमान अभिव्यक्ति उनकी विशेषताएं सीसी, ईडीसी, यूडीसी के स्थान पर अभिव्यक्ति उनकी विशेषताएं सीसी, डीडीसी, यूडीसी प्रस्तावित की जाएगी। और आगे भी है, इसका क्या मतलब है, इसका कोई ज़्यादा फर्क नहीं पड़ने वाला। जो आपका पहला सिलेबस था ना उसमें ये ईडीसी लिखा हुआ है, ठीक है, अब उसके स्थान पर ये डीडीसी कर रहे हैं, ठीक है, बस। और घ पॉइंट है इसका, घ मध्य फोर्थ के अधीन यानी कि यूनिट 4 में दिया हुआ है आपके शिक्षा मनोविज्ञान, उसे हटाई जा रही है। अब ये मत सोच लेना कि शिक्षा मनोविज्ञान आपके सिलेबस से ही हटाई जा रही है, ऐसा नहीं है। सिर्फ पेपर 2 से शिक्षा मनोविज्ञान हटाई जा रही है, पेपर 1 में अभी भी शिक्षा मनोविज्ञान रहेगी। जी हाँ बिल्कुल दोस्तों, बिल्कुल सही सुन रहे हो आप, ठीक है। अब मैं आपको सिलेबस दिखा देता हूँ क्या क्या बदलने जा रहा है, ठीक है दोस्तों। ये तो आज की ऑफिशियल अपडेट थी जो मैंने आपको बता दी है। अब मैं आपको सिलेबस का बता देता हूँ आपके सिलेबस में क्या क्या बदलाव हो रहा है।
दोस्तों आप अपना सिलेबस देख सकते हो यहाँ पर, Rajasthan staff selection board of Jaipur librarian grade third direct recruitment 2022 का यह सिलेबस है, जिसमें आपको संपूर्ण टॉपिक नहीं दिए गए थे, सिर्फ एक पर्चा सा निकाल कर दे दिया गया था। काफ़ी सारे स्टूडेंट कंफ्यूज थे कि कौन कौन से टॉपिक पढ़ें आखिर, ठीक है। तो यहाँ आप देख सकते हो एग्जाम स्कीम। सबसे पहले आप देखो पेपर फर्स्ट जो आपका होता है जनरल नॉलेज का, इसमें जो पहला टॉपिक था वो था geographical, historical, cultural and general knowledge of Rajasthan. मतलब कि आपको राजस्थान का इतिहास, भूगोल, कला, संस्कृति ये सब पढ़ना है, ठीक है। और वहीं पर दूसरा था करंट अफेयर्स ऑफ राजस्थान। पिछले 6 महीने का आपको करंट अफेयर पढ़ना पड़ता है जब आपका पेपर होने से पहले का, ठीक है। तीसरा पॉइंट था general knowledge of world and India, ठीक है, ये भी आपको पढ़ना पड़ेगा, कोई बदलाव नहीं हुआ है। और चौथा है एजुकेशनल साइकोलॉजी, शिक्षा मनोविज्ञान, ये भी आपको पढ़ना पड़ेगा। टोटल इनमें से प्रश्न पूछे जाते हैं 100, जो 200 नंबर के होते हैं और 2 घंटे का आपको समय मिलता है। वहीं पर दूसरा पेपर होता है आपका सब्जेक्ट का, knowledge organisation, informative processing and retrieval. इसमें से 100 प्रश्न आते हैं 200 नंबर के और 2 घंटे का टाइम मिलता है और टोटल पेपर होता है 400 का, ठीक है। अब मुद्दा क्या है, आखिर ये दिया तो हुआ था सिलेबस, फिर सिलेबस में बदलाव क्यों किए गए? तो दोस्तों सिलेबस में बदलाव इसलिए किए गए, आप यहाँ देखो, यहाँ भी आपको general knowledge of world and India का मिल रहा है, एजुकेशनल साइकोलॉजी यहाँ भी आपको मिल रही है, और जो आपका सब्जेक्ट का पेपर होता है ना सेकंड, इसमें भी आपको ये सिलेबस मिलेगा देखने को। मैं आपको दिखाता हूँ, यहाँ आप देख सकते हो, यहाँ भी है एजुकेशनल साइकोलॉजी। पिछली बार पेपर फर्स्ट में 25 प्रश्न आए थे एजुकेशनल साइकोलॉजी के, और पेपर सेकंड में भी आपको साइकोलॉजी के 15 प्रश्न देखने को मिले थे, ठीक है दोस्तों। और वहीं पर इसमें आप देख सकते हो, यहाँ पर ये देखो, यहाँ पर भी आपका general knowledge of world and India दिया हुआ था, मतलब कि यहाँ से अब हटा दिया गया है। ये अब सेकंड पेपर में इनमें से कुछ नहीं आने वाला, ठीक है। जो आपका सेकंड पेपर होगा ना सब्जेक्ट का, उसमें से सिर्फ लाइब्रेरियन साइंस के ही 100 प्रश्न पूछे जाएंगे, प्योर लाइब्रेरियन साइंस के, जो आपको सिलेबस आने पर बता दिया जाएगा कि कौन कौन से टॉपिक मिलने वाले हैं। और मैं आपको अब ये भी बता दूं कि आपका जो लाइब्रेरियन सेकंड ग्रेड और लाइब्रेरियन थर्ड ग्रेड दोनों का सिलेबस सेम रहने वाला है। लाइब्रेरियन सेकंड ग्रेड में हिंदी और इंग्लिश नहीं आएगी। जी हाँ दोस्तों, बिल्कुल सही सुन रहे हो, इंग्लिश और हिंदी नहीं आएगी, ठीक है। दोनों का सिलेबस सेम रहेगा इस बार, ठीक है दोस्तों। वहीं आपको बता दूं कि लाइब्रेरियन सेकंड ग्रेड में सेकंड ग्रेड में आपको जो पदों की संख्या देखने को मिलेगी वो 350 के लगभग मिलेगी, 350 के। और वहीं बात करें आपके थर्ड ग्रेड की, लाइब्रेरियन थर्ड ग्रेड की जो भर्ती आने वाली है उसमें जो पदों की संख्या रहेगी वो 750 से 800 रहने वाली है। टोटल 1100 से 1150 पदों पर भर्ती आएगी लाइब्रेरियन की, सेकंड ग्रेड और थर्ड ग्रेड को लेकर, ठीक है। और सबसे पहले जो सूचना मिल रही है कि सबसे पहले आपको सेकंड ग्रेड की भर्ती ही देखने को मिलेगी। सेकंड ग्रेड लाइब्रेरियन की भर्ती सबसे पहले आएगी, उसके बाद ही थर्ड ग्रेड लाइब्रेरियन की भर्ती आएगी। और ये भी सूचना है कि अगले 1 से 1.5 महीने के अंदर अंदर या 2 महीने के अंदर अंदर आपको इनके नोटिफिकेशन देखने को मिल जाएंगे। और इस बार जो नोटिफिकेशन आएगा, ठीक है, ध्यान से सुनना, इस बार जो नोटिफिकेशन आएगा लाइब्रेरियन सेकंड ग्रेड हो या लाइब्रेरियन थर्ड ग्रेड हो, उसमें सिर्फ ऐसे टॉपिक नहीं दिए होंगे कि आपको ये पढ़ना ये पढ़ना है। आपको सबसे ऊपर दिया होगा जियोग्राफी ऑफ राजस्थान, उसके टॉपिक दिए होंगे, जियोग्राफी में कौन कौन से टॉपिक आपको पढ़ने पड़ेंगे। मतलब कि आपका जो सिलेबस आएगा वो बिल्कुल विस्तृत सिलेबस होगा, उसमें टॉपिक दिए होंगे कि आपको ये ये टॉपिक पढ़ने हैं। दोस्तों ये थी आज की वीडियो। फिर भी आपको कुछ भी डाउट रहता है तो आप बेझिझक कमेंट कर देना, एक अच्छा सा मैं आपको उसका रिप्लाई दूंगा। वीडियो अच्छी लगे तो लाइक करें, चैनल सब्सक्राइब करें और अपने सभी दोस्तों में मेरी इस वीडियो को शेयर ज़रूर करें। धन्यवाद। जय हिंद, जय भारत।